बच्चे स्वागत है हमारे इस bright Education यूट्यूब चैनल में। तो देखिए, मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि जो भी बच्चे हिंदी का एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए क्या क्या ऐसे आया था, ये खासकर इलेक्टिव हिंदी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमारे जो एम I L Hindi लिए गए हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। ऐसे के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है, कौन कौन सा ऐसे ज़्यादा रिपीटेशन है, ठीक है, डिमांड क्या रही है, जो एग्जामिनर है उसकी डिमांड क्या रही है, आप यहाँ से अंदाज़ा आराम से लगा सकते हैं। इसलिए कहना कि ऐसे तो बहुत ही पढ़नी है, ये बहुत ही फास्ट एक सिलेबस के तौर पे कहा जाएगा। आप देख सकते हैं कि क्या दिया, पुस्तकालय करीबन छः सालों तक ये पूछा गया पुस्तकालय के ऊपर, एक, पाँच, आठ, बारह, सोलह, सत्रह, करीब कितना बार रिपीटेशन किया गया है सिर्फ पुस्तकालय को लेकर, ठीक है। इसके बाद समाचार पत्र भी आए हैं तीन बार, समाचार पत्र पे आपको ज़्यादा गौर करने की ज़रूरत नहीं है। असम की जातीय उत्सव बिहू के बिहू दो बार आ चुके हैं, इसको भी आपको ज़्यादा गौर करने की जरूरत नहीं है। देखिए ऑलरेडी मैं यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है उसको टिक मार्क कर दिया हूँ। श्री शंकरदेव, लोकप्रिय शंकरदेव, ये दो तीन बार रिपीटेशन है, इसको आपको पढ़ना है। रिसेंटली अट्ठारह में भी ये क्वेश्चन आया हुआ था। विद्यार्थी और अनुशासन, देखिए ये क्वेश्चन बहुत तरीके से एग्जामिनर घुमा के पूछता है। विद्यार्थी जीवन अनुशासन, विद्या विद्यार्थियों के कर्तव्य, हम्म, उसके बाद विद्यार्थी डायरेक्टली ये इस टाइप की जो वो टॉपिक ले लेता है, लेकिन सबका आपको जो essay writing है सबकी लिखने की तरीकाएँ एक ही होनी चाहिए। इसलिए आपको दस ऐसे याद करने की जरूरत नहीं। अगर एक ऐसे करते हैं सही ढंग से, प्रस्तावना से शुरू करके, प्रारंभ से शुरू करके, मेन पॉइंट दे के उपसंहार तक लेके जाना है आपको। देखिए ऐसे लिखने की कुछ आपको जो स्टेप आनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है, ना कि डायरेक्ट आप उठा कर लिख दें। असम की संपदाएं बहुत ही कम, ये नहीं चाहिए। विद्यार्थियों का कर्तव्य देखिए एक ही है, यह आया था। अपना प्रिय कवि, आप किसी एक कवि के बारे में लिख सकते हैं, कोई भी कवि हो सकता है, चाहे मुंशी प्रेमचंद हो, श्रीमंत शंकर देव हो, लोकप्रिय गोपीनाथ बरदलै हो, कोई भी हो, किसी भी कवि जो आपको प्रिय है उनके बारे में लिख सकते हैं। काजीरंगा, देखिए अपना प्रिय कवि ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि नाइन्टी एट, दो हज़ार, दो हज़ार दो में आया था। गांधी जी के ऊपर आपको बहुत बार देखने को मिला है, गांधी जी के ऊपर डायरेक्ट पूछा गया था, ठीक है। 99 में, 2001 में, 2005, 7, 9, 11 तक यहाँ आया था। ज़्यादातर गौर करने की क्या ज़रूरत है मैं बोल रहा हूँ। देखिए राष्ट्रभाषा का महत्व सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये हम दाग नहीं लगाए, आप दाग दीजिएगा। असम की बाढ़ समस्या अभी इंपॉर्टेंट है, विद्यार्थी जीवन इंपॉर्टेंट है, अभी के लिए मैं बोल रहा हूँ, बहुत खासकर इंपॉर्टेंट है। अपने जीवन का लक्ष्य, आप अपने जीवन के aim in your life, your आपके जीवन की लक्ष्य क्या है, ये जरूर इम्पोर्टेंट है। असम में गोपीनाथ बरदलै नहीं चाहिए, ये सब छोड़ सकते हैं आप। श्रम का महत्व बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन रिपीट किया गया है। मैं क्या बनना चाहता हूँ, यानी देखिए टॉपिक को किस तरह थोड़ी सी रास्ताओं, रास्ता जो है थोड़ी सी अलग मोड़ दे दी जा रही है। एग्जामिनर आपको थोड़ी अलग मोड़ दे दी जाए। एग्जामिनर यहाँ पे डायरेक्ट कह सकता था कि अपने जीवन के लक्ष्य के बारे में लिखिए, नहीं, उन्होंने इस टाइप से ना पूछकर उन्होंने कहा कि मैं क्या बनना चाहता हूँ, यानी आप अपने जीवन के लक्ष्य के बारे में ही लिखना है।
अनुशासन की आवश्यकता क्यों होती है? देखिए ये भी विद्यार्थी जीवन और अनुशासन से ही जुड़ा है, बिल्कुल एक ही है, इसीलिए बोला बहुत बार क्वेश्चन को घुमाता है एग्जामिनर। मेरे जीवन का लक्ष्य, ये दोनों ही एक ही है, क्या ज़रूरत था दोनों को अलग तरीके से लिखने की। देखिए 2004 में इस टाइप में, 2005 में एक ही क्वेश्चन दो बार रिपीटेशन, लास्ट ईयर का क्वेश्चन ही रिपीटेशन है। जो बच्चा 2004 में एग्ज़ाम दिया, दो, जो बच्चा 2005 में एग्ज़ाम दे रहा है वो अगर 4 के क्वेश्चन को फॉलो कर रहा है, यानी लास्ट ईयर के क्वेश्चन को अगर अच्छी तरह उस पैटर्न को फॉलो कर रहा है, उसके क्वेश्चन आंसर को फॉलो कर रहा है, तो बिल्कुल वो 2005 में ये अटेम्प्ट करके ही आया होगा। विद्यार्थी राजनीति, ये सब कोई ज़रूरी नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं आप, हम बोल रहे हैं वही ज़रूरी है। स्वतंत्रता दिवस ये भी इम्प-, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, आप छोड़ सकते हैं। अनुशासन ये ज़रूर पढ़ लें, अनुशासन 2-3 बार आया, मैं बार बार। विज्ञान, देखिए विज्ञानों का वरदान या अभिशाप है, विज्ञान क्या है, वरदान है या अभिशाप है, बहुत इंपॉर्टेंट है, विज्ञान वरदान ही है। देखिए हम कोई भी essay writing लिखते हैं ना, उसकी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही आपको याद होनी चाहिए, उसके मेरिट डीमेरिट को भी याद रखनी चाहिए, तभी आप एक ऐसे में अच्छा खासा नंबर ला सकते हैं, यानी फुल मार्क ला सकते हैं। क्योंकि ये तो बात नहीं है, यहाँ पे एग्जामिनर खुद ही आपसे पूछ रहा है कि वरदान है या अभिशाप है। हाँ, आपको दोनों ही पॉइंट को वहाँ पे इंडिकेट करना है। माना जाए तो वरदान भी है, ज़्यादा हद तक वरदान है, कुछ अभिशाप भी है, क्योंकि विज्ञानों में बहुत सारे हम विज्ञान का जो विज्ञान तो एक तो वरदान है ही है ही है, लेकिन विज्ञानों का लोग गलत इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं, जो मतलब अभिशाप के तौर पे आना शुरू हो जा रहा है। ठीक है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप अपनी थिंकिंग को कितने लेवल हाई लेके जाते हैं, कितने लेवल आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। एक्चुअल में ऐसे लिखने की तरीकाएँ क्या है, एग्जामिनर आपकी टैलेंट को देखना चाहता है। जीवन में खेलकूद का महत्व क्या होनी चाहिए, ये जरूरी थोड़ी है कि एक, एक टीचर आपको ही बताएगा, आपको पढ़ना ही पड़ेगा कि खेलकूद का क्या महत्व है। भाई तुम आपको पहले से मालूम होना चाहिए कि खेलकूद हमारी ज़िंदगी में कितना बड़ा महत्व रखता है। प्रदूषण बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ी अब कोई टीचर बार बार आपको पोल्यूशन पोल्यूशन समझाते रहेगा, आपको जानते हैं प्रदूषण की समस्या कैसी बढ़ती जा रही है। दिल्ली के हालात देखे हुए पोल्यूशन से भरा हुआ है हमारी देश की राजधानी दिल्ली। भारत में प्रदूषण की मात्रा दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इसका मेन कारण है कि यान वाहनों की संख्या इतनी बढ़ जा रही है, अब क्या बोलूँ। हमारे हिसाब से तो प्रदूषण को रोकने के लिए सबसे पहला एक काम करना चाहिए कि लोगों को यान वाहन खरीदते समय मतलब सरकार को इस पर रोक लगानी चाहिए। और किस टाइप की रोक, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि पूरी रोक लगा दे, नहीं नहीं, सरकार को एक क्राइटेरिया बनानी चाहिए कि हर घर में कितनी कारें, कितनी स्कूटर, कितनी बाइक कितनी होनी चाहिए हर घर में, इतना ही अलाउ करनी चाहिए। ऐसा नहीं है अनलिमिटेड लोग अपनी बना अप, खरीद रहे हैं। तो ये मेरी थिंकिंग है जिसके सहारे मैं सोचता हूँ कि मैं इसको रोक भी सकता हूँ, तो आपके ऊपर है। तुम्हारे प्रिय साहित्यकार बार बार आता है, अपने जीवन का लक्ष्य ये जरूर पढ़ ले बार बार। कंप्यूटर, कंप्यूटर देखिए, कंप्यूटर और इंटरनेट का प्रभाव बहुत ज़रूरी है, दोनों ही आजकल जो चल रही है। हिंदी दिवस का महत्व इम्पोर्टेंट है, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व ये भी बार बार पूछ रहा है एग्जामिनर, कितना तरह से घुराया है, 2016 में आया हुआ था।
रिसेंटली हिंदी भाषा की जानकारी ये भी अठारह में आया हुआ था। मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत नहीं है पढ़ने की, प्रदूषण की रोकथाम जरूर पढ़े, प्रदूषण को पढ़ने से ये भी ऐसे खबर होगा, जो बोला जा रहा है उसी को करें। विद्यार्थी और अनुशासन, ये बार बार ये करीब क्या बोलूँ मैं, मैं देख देख के पागल हो गया कि इतना बार एग्जामिनर पूछा है, विद्यार्थी जीवन अनुशासन, विद्यार्थी जीवन अनुशासन, अनुशासन, विद्यार्थी जीवन, अलग अलग तरीकाएँ से एग्जामिनर पूछता है। अब हो गया जहाँ चाह है वहाँ राह है, 2020 की क्वेश्चन है। प्लास्टिक मनुष्यों का शत्रु क्यों बन गया है, इसके ऊपर कितना सुंदर आर्टिकल आप लिख सकते हैं, प्लास्टिक मनुष्यों का शत्रु कैसे बन गया है। जहाँ चाह वहाँ राह, देखिए हम जहाँ से चाहेंगे वहीं से, आज अगर चाह ले नहीं हमें कुछ बनना है भविष्य के लिए तो आज से ही हमें काम शुरू करना पड़ेगा, और हम एक काल ऐसा आएगा, एक समय ऐसा आएगा मैं बन जाऊँगा, ठीक है, अपनी मंजिल मिल जाएगी। लेकिन आज ही नहीं चाहेंगे तो हम मिलेंगे ही नहीं, जहाँ चाहे वहीं राह है, इसका मतलब आपको एक्सप्लेन करना है। देखिए बाय the way अब कहना चाहता हूँ मैं आपको, क्या आपको कहना चाहता हूँ कि आप बोलेंगे सर सिर्फ आप क्वेश्चन दिखा दिए आंसर नहीं दिए, नहीं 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 ऐसी बात नहीं है। असम की बाढ़ समस्या, पुस्तकालय, विद्यार्थी जीवन महत्व, हिंदी भाषा का महत्व, खेल के कूद का महत्व, मेरे प्रिय साहित्यकार, मेरे जीवन का लक्ष्य, इतना ऐसे मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ। यहाँ तक का पोल्यूशन, यहाँ तक का एक और कोविड नाइन्टीन को पढ़ना ही पढ़ना है, कोविड नाइन्टीन, ठीक है, जो संक्रमण फैली हुई है, जो महामारी फैली हुई है अभी देश में, मतलब इतनी बुरी हालात हो चुकी है देश इस संक्रमण की वजह से, इसके ऊपर ऐसे आने की संभावना बहुत ज़्यादा है कि आप उसके ऊपर क्या सोचते हैं, ये महामारी सृष्टि कैसे हुई, इसके बारे में आपकी थिंकिंग क्या है, उसके ऊपर आपको नोट लिखना ही आएगा, ठीक है। तो उसके बारे में ज़रूर पढ़ें, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो आप ज़रूर जाके मेरे प्लेलिस्ट को चेक करें, या नहीं तो मेरे वीडियो लिस्ट को, प्लेलिस्ट में मिलेगा नहीं, मेरी चैनल की वीडियो लिस्ट में जाएँ, आप जाते रहे जाते रहे, नीचे आपको वीडियो मिल जाएगी उसकी सभी रचनाएँ की। तो बाय बाय, टेक केयर। मैं आशा करता हूँ आप खुशी रहे, खुशी से हैं, और ये भी आशा करता हूँ कि आपका एग्ज़ाम बहुत सही तरीके से जाएगा। लेकिन देखिए एग्ज़ाम को लेकर जो अभी उथल पुथल मची हुई है, एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, देखिए आपको ये कभी भी वेट नहीं करना है कि एग्ज़ाम नहीं होगा, एग्ज़ाम तो होगा ही, हो सकता है डेट पोस्टपोन कर दी जाए पर एग्ज़ाम होगा ही, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे हैं, हैशटैग यूज़ कर रहे हैं, ट्वीट कर रहे हैं कैंसिल की, कैंसिल नहीं होगा बच्चे, ये बेकार की बात है, आप मत बोलिए। हाँ, आपका एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया जाएगा, कैंसिल मतलब कैंसिल मतलब होगा ही नहीं, पोस्टपोन मतलब आपकी डेट को पिछा दिया जाएगा, ठीक है, इतना हो सकता है। कोरोना की जो इफेक्टेड बढ़ती जा रही है। तो बाय बाय, टेक केयर। कोई भी अगर क्वेरी हो नीचे कमेंट कर।